सौ साल बाद सकट चौथ पर बन रहा है दुर्लभ संयोग। हिंदू धर्म में माघ माह के कृष्ण पक्ष की संकष्टी चतुर्थी को सकट चौथ के नाम से जाना जाता है। इस दिन महिलाएँ अपने संतान की दीर्घायु के लिए निर्जला व्रत रखती हैं और मनोकामना पूर्ति के लिए गणेश जी की विधि विधान से पूजा करती हैं। धार्मिक मान्यता है कि सकट चौथ का व्रत रखने से सभी कष्टों से मुक्ति मिलती है और जीवन में सुख समृद्धि और खुशहाली आती है। पंचांग के अनुसार इस साल 29 जनवरी 2024 के दिन सोमवार को सकट चौथ का व्रत रखा जाएगा। इस दिन शोभन योग और सूर्य, शुक्र और बुध के धनुराशि में विराजमान होने से त्रिग्रही योग का निर्माण हो रहा है, जिससे इस अद्भुत संयोग से कुछ राशियों को ज़बरदस्त लाभ होने वाला है। आइए जानते हैं कि कौन सी है ये राशियाँ जिनको होने वाला है ये लाभ। तुला राशि, जीवन में सुख समृद्धि आएगी, गणेश जी की कृपा से सभी कार्य सफल होंगे। लंबे समय से चली आ रही परेशानियाँ दूर हो सकती हैं। व्यापार में बढ़ोतरी के अवसर मिलेंगे, धन लाभ के नए स्रोत बनेंगे। वृश्चिक राशि, कार्यस्थल पर शुभ समाचार मिलेंगे। भूमि या वाहन की खरीदारी संभव है। पिछले निवेशों से अच्छा रिटर्न मिलेगा। परिजनों का सहयोग मिलेगा, आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा। कुंभ राशि, धन आगमन के नए मार्ग प्रशस्त होंगे। सामाजिक पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, आय में वृद्धि के योग बनेंगे। घर में मांगलिक कार्यों का आयोजन होगा। सुख सुविधाओं में जीवन गुजारेंगे। मीन राशि, अटका हुआ धन वापस मिलेगा। धन संपत्ति में वृद्धि होगी। व्यापार में बढ़ोतरी के अवसर मिलेंगे। स्वास्थ्य में सुधार आएगा। मैरिड लाइफ में खुशनुमा माहौल रहेगा।